जियोनी ने भारत में अपने दो नए स्मार्टफोन के साल साल 2018 की लॉंजिंग की शुरुआत कर दी है जियोनी ने आज भारत में F205 और S11 Lite स्मार्टफोन पेश किये हैं इन दोनों फोन को कंपनी ने पिछले साल चीन में लॉंजिंग किये थे दोनों फोन के खासियोतों की बात करें तो इन में फेस और लोग फिंगर प्रिंस सेंसर दिया गया है तो चलिए आपको बताते हैं दोनों फोन के फीचर्स के बारे में विस्तार से Gioni F205 की कीमत और स्पेसिफिकेशन Gioni F205 की फीचर्स की बात करें तो इस फोन के कैमरे पर कम्पनी ने काफी काम किया है इस फोन के कैमरे में बैग्ग्राउंट ब्लर करने के लिए इफेक्ट दिया गया है खास बात तो यह है कि इस फीचर्स सेल्फिक कैमरा के साथ है Gioni F205 में 5 मेगा पिक्सल का फ्रंट कैमरा है और 8 मेगा पिक्सल का रियर कैमरा है इसके लावा इस फोन में 5.45 इंच की फूल व्यू डिस्पले है जिसका एकसेप्ट रेशियो 18 इस टू 9 है फोन में डूल सिम सपोर्ट, मेडिया टेक, MT6739, क्वाट्रकॉर्ट, प्रोइसर, 2GB RAM और 32GB स्टोरेज है जिसके 256GB तक बढ़ाया जा सकता है इस फोन में 2670MH की बैटरी, Android Nukat 7.1, headphone jack, 4G support, fingerprint sensor, face unlock feature और USB port है इस फोन की कीमत 8999 रुपीज है जियोनी S11 Lite की कीमत और स्पेसिफिकेशन की बात करें तो जियनी S11 Lite में 5.7 इंच की फूल व्यू डिस्पले है 1.4GHR, Qualcomm, Snapdragon 430 processor, 4GB RAM और 64GB storage है फोन के कैमरे की बात करें तो इसमें dual rear camera setup जिसमें एक कैमरा 13MP का और दूसरा 2MP का है वही front camera की बात करें तो 16MP का है इस फोन में 3030MH की बैटरी है headphone jack, fingerprint sensor, face unlock और 4G support जैसे features दिये गये है इस फोन की कीमत की बात करें तो इसमें 13,999 रूपीज का है Next 9 Tech की रूपोर्ट झाल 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 झाल